नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पांचवा नवरात्रा, बस एक पत्ता हर कष्ट दूर करेंगी माता रानी। जय माता दी। नवरात्रि के पांचवें दिन मां स्कंदमाता की पूजा की जाती है और इस बार यह पांचवा नवरात्रा 10 अक्टूबर को है, यानी आज के दिन। मां स्कंदमाता का कार्तिकेय जी की माता हैं और इसीलिए इस दिन बहुत सारे प्रयोग होते हैं संतान की प्राप्ति के लिए, धन की प्राप्ति के लिए और शीघ्र विवाह के लिए, क्योंकि माँ का संबंध बृहस्पति ग्रह से है। यानी अगर आप बृहस्पति को मजबूत करना चाहते हैं तो माँ के शरण में आना ही होगा। तो आज हम बात कर रहे हैं, अगर आपके घर में बच्चे हैं, विवाह योग्य हैं, उनका विवाह नहीं हो पा रहा, अब आप परेशान हैं, लाख प्रयास के बाद भी जब हार चुके हों, तब एक बार इस प्रयोग को जरूर कर लें। इस नवरात्रि के पांचवें दिन, नवरात्रि का कोई भी हो सकता है, साल में चार नवरात्रि आती है, तो क्या करेंगे, आपको एक आम का पत्ता लेना है। अब आम का पत्ता आपको मिल जाएगा, शहर शहर में रहते हैं तो भी मिल जाएगा। एक पत्ता कहीं से भी आप तोड़कर ले आइए और इस बात का ध्यान रखिएगा कि पूरे दिन में कभी भी ये प्रयोग कर सकते हैं। अब इस पत्ते को धोकर साफ कर लें। पत्ते का जो चिकना साइड है वो इस साइड के, यानी कि इस साइड को आपको उपाय करना है, जो चिकना साइड है, रूखा साइड नहीं, इसे आप नीचा कर दें। अब इस चिकने वाले साइड में आपको दो प्रयोग करना है। एक कटोरी में आप थोड़ा सा हल्दी ले लें और एक कटोरी में थोड़ा सा कुमकुम या ये सिंदूर ले लें। लाल रंग चूंकि मिल जाए कुमकुम तो ठीक है, नहीं तो सिंदूर ले लें। यानी कि दोनों ही को थोड़ा सा पानी से गीला कर लें, हल्का सा आप डालिए पानी, यानी कि ज़्यादा गीला ना हो। इस आम के पत्ते पर हल्दी से एक स्वास्तिक बनाएं और एक सिंदूर से स्वास्तिक बनाएं, यानी एक ही पत्ता होगा और दो स्वास्तिक बनेंगे, हल्दी से और सिंदूर से। अब इस दोनों स्वास्तिक को आप बनाने के बाद अलग-अलग बनाइएगा। अब जब स्वास्तिक बना लें तब थोड़ा सा चावल हल्दी से मिक्स करके और थोड़ा सा चावल सिंदूर से मिक्स करके रख लें। जो स्वास्तिक आपने हल्दी से बनाया है इसके ऊपर कुमकुम मिला हुआ चावल रख दें और जो स्वास्तिक आपने सिंदूर से बनाया है उसके ऊपर हल्दी मिला हुआ चावल रख दें, यानी उल्टा करना है। हल्दी वाली जगह पर सिंदूर वाला रखना है और सिंदूर वाली जगह पर हल्दी का रखना है। अब इसको बनाने के बाद जो बच्चे विवाह के योग्य हैं, लड़का हो या लड़की, उनके हाथों में इस पत्ते को रख दें, दोनों हथेली पर रख दें और उनको बोलिए, वो अपना नाम और गोत्र बोलें, उच्चारण करें। इसके बाद वो चाहें तो खुद के हाथों से या फिर आपके घर के किसी व्यक्ति के प्रयोग कर सकता है।
चाहे तो अपने हाथों से कर ले या फिर आपके घर में कोई भी व्यक्ति कर सकता है। इस पत्ते को उनके हाथों में लेकर कहीं भी नीम का पेड़ के नीचे रखवा दीजिए या रख दीजिए। ऐसा करने से पाँच से छः महीने के अंदर विवाह पक्का हो जाएगा। तो शीघ्र विवाह के लिए ये प्रयोग अवश्य करें, लाभ मिलेगा। बस एक पत्ता, बस एक ये आम के पत्ते का प्रयोग करना है और आपको यानी कि माता दुर्गा जी का स्मरण भी करना है। जब आप यानी रखेंगे, चूँकि नीम का पेड़ ऐसा है कि जहाँ माता जी का निवास स्थान माना जाता है, तो पाँचवें नवरात्र के दिन आपको करना है। माता स्कंद माता की पूजा आराधना उनका स्मरण करके ही आपको करना है। बस एक पत्ता और उसमें दो स्वास्तिक बनाएं और फिर चुपचाप वहाँ रख दें। फिर देखें कैसे हर कष्ट दूर करेंगी माता रानी। जीवन के सारे कष्ट, विवाह हो, संतान हो, हर प्रकार के कष्ट, धन हो, सभी में सुखों की वृद्धि करेंगी माता रानी। तो दोस्तों, जाते थे वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय माता दी।